हलो दोस्तों, क्रीक माइथिलोजी की अपनी पिछली वीडियोज में मैंने मोस्टली ब्यूटिफल गॉड़ेश को आपके साथ डिसकस किया पर आज मैं आपके साथ एक स्ट्रॉंग आरन विल्ड एग्रेसिव गॉड़ेश को डिसकस कने वाला हूँ जिसका नाम है नेमेसिस तक गॉड़ेस ओफ रिवेंज, रिट्रिब्यूशन और फॉर्चुन तो चलिए बिना कोई देर किये लेट्स गेट स्टार्टेड नेमेसिस को गॉड़ेस ओफ डिवाइन पॉनिश्मेंट और रिवेंज की तरह देखा जाता है जो की एक बेरहम गॉड़ेस है उसे लौ एन ओर्डर पसंद है और जो कोई भी उसके इस सिस्टम या गॉड़ेस के खिलाफ एरोगेंज शो करने की कोशिश करता है नेमेसिस उसे कहीं का नहीं छोड़ती निक्स और प्रिमोर्डियल गॉड ओशिनस को इस गॉड़ेस का पेरेंट्स माना जाता है ग्रीक माइथिलोजी में इस गॉड़ेस को बहुत सारे नामों से जाना जाता है जैसे की रामोनोस जो की एंशन क्रीस की एक कॉस्टल सिटी थी या फिर एडरेस्टिया यानि एक ऐसी गॉड़ेस जिसे बचा ना जा सकता हो जो उसके स्ट्रिक्ट और अनकर्ट वे ओफ पनिशमेंट को भी रिप्रेसेंट करता है हर गॉड़ेस की तरह नेमेसिस से जुड़े भी बहुत सारे मिट्स है जैसे की नेमेसिस और नार्सिसस का मिथ अकॉर्डिंग टू दिस मिथ नार्सिसस एक यंग हैंडसम मैन था जो अपनी चाहने वाली लवर्स के साथ एरोगेंट या शेमफुल बिहेवियर शो किया करता था नेमेसिस को नार्सिसस की हरकत बिल्कुल पसंद नहीं आई इसलिए उसने ऐस दब पनिशमेंट नार्सिसस को एक ऐसा पूल दिखाया जहां अपनी शकल की रिफलेक्शन को देखने के बाद वो उसी रिफलेक्शन से प्यार कर बैठा जिसके प्यार में वो अतना पागल हो गया कि उसे अपनी जान गवानी पड़ी इसके साथ ही नेमेसिस और उसके चिल्डरन का मित भी बहुत फिमस हुआ जिसके मताबिक नेमेसिस गौड़ेस ऑफ जस्टिस होने के साथ ब्यूटी से भी ब्लैस्ट थी और जिउस हर ब्यूटीफल निम्फ या गौड़ेस को अपना बनाने में इंटरस्टिट रहता था उसकी इस हैबिट का टारगेट नेमेसिस भी बनी जिसने खुद को जिउस से बचाने के लिए एक एनिमल गूस में बदल लिया पर जिउस भी कहां माने वाला था उसने नेमेसिस को अपना बनाने के लिए खुद को एक सवान में बदल लिया और नेमेसिस के साथ रिलेशन में आ गया दोनों के इस यूनियन से नेमेसिस ने एक एग ले किया जिसे टू सेट्स ओफ टुइन्स का जनम हुआ पहला सेट थी हैलन ओफ ट्राय और कलिटम नेस्ट्रा और दूसरा डायुस्कूरी नेमेसिस को undeserving people के पास happiness और prosperity देखना बिल्कुल पसंद नहीं था अगर कोई उसके सेट किये हुए rules और prosperity, fortune और happiness को fulfill नहीं करता था तो नेमेसिस उसकी life को full of loss, unfortunate, circumstances और chaotic बना देती थी अगर एक तरह से देखा जाए तो नेमेसिस के हर step pre-calculated और pre-planned होते थे जिने execute करने में कोई mercy या pity show नहीं करती थी नेमेसिस को बहुत सी जगाओ पर winged goddess की तरह भी दिखाया जाता है जो हाटने sword या dagger लिये भी लोगों को punish करती थी उसे freely rule करने की freedom थी जो जब जाहे जिसे चाहे उसके wrong deeds के लिए उसे punish कर सकती थी तो दोस्तो ये थी goddess nemesis जो gods के खिलाफ arrogance या disrespectful behavior show करने वालों को terribly punish करती थी अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते है अपने अगली वीडियो बार and please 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 subscribe my channel ताकि हम एक wonderful community develop कर सके तब तक के लिए goodbye मिलते है अपने next वीडियो में झाल